हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चनल एक्जाम ओरियंटेट 3.0 में अगर आपने अभी तक एक्जाम ओरियंटेट 3.0 को सब्सक्राइब नहीं किया ज़िज़ ज़िज़ सब्सक्राइब कर लिज़े वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडि एक्जाम ओरियंटेट 3.0 ठीक है तो यह आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर तो आपको यह चैनल मिल जाएगा और सबी वीडियो आपको उपलब दो जाएंगी चलिए और आज हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्ते के कुछ most important question ठीक है हिंदी साहित्ते के आज हम question करने वाले हैं तो पहला question है किस यूग को अदूनिक हिंदी कभीता का सिंग दुवार कहा जाता है तो इसका right answer है भारते हिंदू यूग को next question है दुवेदी यूग के पिरवर्टक कौन थे तो ये थे महावीर पिरशाद दुवेदी next question है हिंदी का पहला समाजिक उपन्यास कौन सा माना जाता है तो ये माना जाता है भाग्यवति next question है सन 1950 से पहले हिंदी कभीता किस कभीता के रूप में जानी जाती थी तो इसे ज चलिए नेक्ट देखते हैं नेक्ट कोशन है ब्रेज भासा का सर्वत्तम कभी कौन है तो यह सूरदास नेक्ट कोशन है आदी काल के बाद हिंदी में किस साहित्ते का उदे हुआ तो यह वा तब भक्ती साहित्ते का निर्बुर भक्ती काब्बे के पिरमुक कभी कौन है तो व हिंदी का आदी कभी किसे माना जाता है स्वैम्भू को हिंदी का आदी कभी मानते है आदोनी काल का समय कब से कब तक माना गया है तो ये माना गया है उननी सो से अब तक का जैसंगर प्रिसाद की सर्वस्रेश रचना कौन सी है तो इनकी है कामाईनी बिहारी ने क्या लिखा है तो इन्होंने दो हे लिखे हैं नेक्स देखते हैं कबीर किस की सिश्य थे तो ये थे रावान अंजी के पद्य अबबत महा काब्य कौन सी भासा में लिखा है तो ये लिखा है अबदी में चप्पू किसे कहा जाता है गद्दे और पद्दे मिर्शित रचनाओ को चप्पू कहा जाता है नेक्स्ट कोशन है कलाधर उपनाम से कभी ता कौन से कभी लिखते थे तो ये लिखते से जैसंकर परशाद दी चलिए आगे देखते है रस निदी किस कभी का उपनाम है तो इनका उपनाम किसका है तो ये है पिर्थभी सिंका प्रेम चंदर के अदूरे उपन्यास का नाम मंगल सूत्र हिंदी का सरबाधिक नाटक कार कौन है तो वो हैं जैसंकर परशाद जी तुल सीकत राम चरित मानस में कौन सी भासा का प्रियोग किया गया है तो ये किया गया है अबदी भासा का प्रियोग कोशित यह रहेगी कि पांच मिनट से जदल लगी वीडियो ना हो और आपको पांच मिनट में अच्छा कॉंटेंट मिल जाए नेक्स कोशन है एकांकी के जनम दाता कौन है तो वो है ध्रंबीर भारती जी मीरा भाई ने किस भाप से क्रिश्न की उपासना की तो मरधुर्य भाप से राम चरित मानस का प्रदान रस सांत रस है सबसे पहले अपनी आद्म कता हिंदी में किस ने लिखी तो वो लिकी थी डॉक्टर राजेंदर परिशाद जी ने चलिए नेक्स देखते है हिंदी कवीता का पहला महा काब्य कौन सा है तो वो है पिर्थवी राजरासो हिंदी के सर पिर्थम पिर्कासित पत्र का नाम क्या है तो वो है उद्दंद मार्तंडे नेक्स्ट है पिरथवी राजरासो किस काल की रचना है तो वो है आधी काल की ये माना जाता है भार्थ इंदू हरिस चंदर जी को तो ये कुछ टोफ 30 कोशन थे हिंदी शायद थे के मुझे आसा है कि आप को वीडियो अच्छी लेगी होगी और आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा इसी तरह अगर आप अच्छी वीडियो जाना चाहते हैं प्लीज सस्क्राइब कर लीजे ताकि आपको नोटिफिकेसन मिल जाए वीडियो को लाइक कर दीजे और वीडियो को शेर कर दीजे और कमेंट में जरूर बताईएगा कि आपको कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा पुरा जो भी है अपना फीडिवेक जिरूर दीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू